तो देखो यार फाइनली tower of god के सीजन टू को लेकर हमें अनाउंसमेंट मिल चुका है। और यार जितने भी यार हमने बातें की है tower of god के सीजन टू को लेकर आज तक और जितना भी वेट किया है वो यार अब वर्थ लगने लगा है, क्योंकि यार finally Tower of God is back with season two. तो देखो यार मुझे पता है कि यार आप काफी टाइम से वेट कर रहे थे tower of god के न्यू सीजन का। इवन यार मुझे काफी कमेंट भी आ रहे थे कि यार tower of god के सीजन टू का कोई अपडेट आया भी या नहीं, एंड tower of god का सीजन टू कब हमें देखने को मिलेगा एंड एक्सेट्रा एक्सेट्रा। तो यार फाइनली मैं आ चुका हूँ tower of god के सीजन टू के कंफर्म अपडेट के साथ, जहां पे मैं आपको अच्छे से फुल डिटेल में एक्सप्लेन करने वाला हूं कि यार सीजन टू कब हमें देखने को मिलेगा और कितना एक्साइटिंग होने वाला है ये नया सीजन। तो hello guys, welcome back to the channel Dragon Anime. तो यार गाइस मैं आ चुका हूं एक और एनिमे अपडेट के साथ, जहां पे मैं आपको बताने वाला हूं tower of god का सीजन टू के बारे में, जो कि यार ऑफिशियली कंफर्म हो चुका है। तो यार इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और इसी तरह के कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दो ताकि ऐसा ही इंटरेस्टिंग और एक्साइटिंग वीडियो जो है वो आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखो यार मुझे पता है कि यार काफी लोग ये कहेंगे कि यार इसमें इतना क्या स्पेशल है, एक अनाउंसमेंट ही तो है जो कि यार हमें मिलता रहता है एनिमे को लेकर एंड ब्ला ब्ला ब्ला। तो देखो यार मुझे पता है कि यार कुछ लोग tower of god anime को पसंद नहीं करते हैं, लेकिन यार इसका मतलब ये नहीं है कि tower of god anime को टोटली लोग डिसलाइक करता है। काफी फैंस है जो कि यार tower of god anime को पसंद करते हैं। इवन उन्होंने अभी तक पाँच सौ प्लस मानवा चैप्टर भी पढ़ लिया होगा जस्ट because of hype और क्यूरोसिटी के चलते। तो इसका मतलब ये नहीं है कि जो एनिमे को पसंद नहीं करते हैं उनके डिसलाइक करने से एनिमे जो है वो वापस नहीं आएगा। tower of god के सीजन टू को आना ये प्रेजेंट करता है कि क्यों tower of god anime को आना चाहिए और क्यों लोग इतना पसंद करते हैं, जिसकी वजह से वो डिजर्व करता है एक नया सीजन। तो देखो यार लाइक करना डिसलाइक करना सबका एक अपना ओपिनियन है, लेकिन उसे क्रिटिसाइज करना विदाउट एनी रीजन के वो टॉक्सिसिटी फैलाता है कम्युनिटी में। तो खैर ये सब होता रहेगा। चलते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। तो यार जो tower of god का सीजन टू है वो हमें अनाउंस हो चुका है क्रंचीरोल एक्सपो दो हज़ार बाईस में, जहां पे यार हमें एक नया की विजुअल और एक नया ट्रेलर रिवील किया गया जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। लेकिन यार जो की विजुअल है वो यार सीजन टू का जरूर है, लेकिन यार ट्रेलर जो है वो बिल्कुल भी रिलेट नहीं करता है सीजन टू से, क्योंकि यार इस ट्रेलर में पूरा रिकेप है सीजन वन का, जो सिर्फ कुछ मोमेंट हमें याद दिलाता है सीजन वन से, जो कि ऑलरेडी हो चुका है। तो यार इसका मतलब ये है कि सीजन टू का जो एक्चुअल ट्रेलर है वो हमें बाद में देखने को मिलेगा जब इसका प्रोडक्शन एक्चुअल में शुरू होगा और कुछ एपिसोड जो है वो प्रिपेयर हो जाएंगे, उसके बाद ही हमें एक प्रॉपर ट्रेलर जो है देखने को मिलेगा सीजन टू का। लेकिन यार इस क्रंचीरोल एक्सपो में हमें सीजन टू के अनाउंसमेंट के बाद कोई भी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट देखने को नहीं मिला है। मेरा मतलब है इसका रिलीज डेट जो कि यार इस सीजन टू के अनाउंसमेंट के बाद हमें रिवील नहीं किया गया, तो इसका मतलब ये है कि यार हमें सीजन टू का जो रिलीज डेट है वो हमें बाद में पता चलेगा और इसका ट्रेलर भी। लेकिन यार एक बात तो कंफर्म है कि यार सीजन टू जो है वो जरूर हमें देखने को मिलेगा इस आने वाले साल में। तो यार अगर हम एस्टिमेट करें कि यार सीजन टू कब तक हमें देखने को मिल सकता है, तो यार काफी ज्यादा चांसेस है कि सीजन टू हमें मिड टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री तक देखने को मिल सकता है। और यार एक और बात आपको याद दिला दूं कि यार क्रंचीरोल ने ये अभी तक मेंशन नहीं किया है कि यार जो सीजन टू है वो हमें टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री में ही देखने को मिलेगा। बस उन्होंने ये मेंशन किया है कि जो सीजन टू है वो प्रोडक्शन में है और जल्दी उसका रिलीज डेट जो है वो अनाउंस करेंगे। लेकिन यार सिचुएशन को देखते हुए काफी ज्यादा चांसेस है टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के लिए। तो यार मिड टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री काफी ज्यादा सुटेबल होगा सीजन टू के लिए।
क्योंकि यार जो सीजन वन था वो हमें मिड ट्वेंटी ट्वेंटी में देखने को मिला था, तो यार इसीलिए सीजन टू भी हमें टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री के मिड में देखने को मिल सकता है। बाकी यार देखते हैं कि यार कब क्रंचीरोल सीजन टू को लेकर रिलीज डेट अनाउंसमेंट करता है। बाकी यार गाइस आपको क्या लगता है सीजन टू के रिगार्डिंग कमेंट सेक्शन पर जरूर बताना। तो यार बस आजकल इतना है, इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरीज हो या फिर मुझसे कोई डिटेल मिस हो गया हो तो यार मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और इंस्टेंट अपडेट के लिए आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर सकते हो, जहां पर मैं एनिमे से रिलेटेड डेली अपडेट देता रहता हूं। तो उम्मीद है दोस्तों आज के वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी। अगर पसंद आई तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तो तब तक के लिए गुड बाय।